मेरे साथ Yash Dhull जो अंडर 19 विश्व कप भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, उनके कोच प्रदीप जी मेरे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। सर, यश जो India टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, विराट कोहली, फिर उन्मुक्त चंद, फिर अब Yash Dhull जो अंडर 19 कैप्टन के, सर आप आप इस पे क्या बोलेंगे?
Delhi का क्रिकेट जो छोटा क्रिकेट है, Delhi की जूनियर क्रिकेट बहुत अच्छी है। हमारी जो Delhi क्रिकेट बेस बहुत अच्छी है और इससे यंगस्टर्स और भी आते हैं। और जो बच्चे हैं उस लेवल पे जाके खेलते हैं, क्रिकेट खेलने की भूख है उनको, तो उस लेवल पे पहुंच के भी वो अच्छा करते हैं।
तो सर उन अगर Yash Dhull की बात करें तो वो सर कि, किस तरह के खिलाड़ी हैं? आपके एकेडमी में सर उनकी शुरुआत हुई है जहाँ तक मुझे जानकारी है, तो वो कैसे खिलाड़ी थे, उसके बाद कैसे आपने ट्रेनिंग दी, उसके बारे में सर थोड़ा बताइए।
Yash Dhull जब 10 साल का था तो हमारे पास एकेडमी में आया। सबसे उसका एक प्लस पॉइंट था कि वो बहुत डिसिप्लिन बच्चा था और रेगुलर था, और जो बात को बोलते थे उसको बहुत जल्दी ऑब्जर्व करके उसको इम्प्लीमेंट करता था। रेगुलर था, डिसिप्लिन था और उसका एटीट्यूड क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा था। और कप्तान जैसे अभी वो कैप्टनसी कर रहा है India टीम की, वो जब छोटा था जो हम उसको अंडर ग्रुप्स में, अंडर एज ग्रुप में कैप्टन के लिए कप्तानी करवाते थे, तो उसका बड़ा अच्छी बात है कि वो सबको टीम को लेके चलता था। और वो उसका ये नहीं कि मैं पहले कर लूँ, मैं कप्तान हूँ तो मैं बॉलिंग भी कर लूँगा, मैं बैटिंग भी कर लूँगा। वो पहले दूसरे बच्चों को मौका देता था, उसके बाद अगर ज़रूरत पड़ती थी तो वो अपने फिर खुद बैटिंग या बॉलिंग जो भी मैच की सिचुएशन के हिसाब से वो काम करता था।
तो बहुत ही वेल डिसिप्लिन्ड एक तरह से कहा जाए, बाकी आपके कोच की सारी बातें समझने सुनने वाला खिलाड़ी। तो सर आने वाले टाइम में हम यश को वाइट बॉल क्रिकेट के खिलाड़ी के तौर पर देखेंगे या फिर रेड बॉल क्रिकेट के खिलाड़ी के तौर पर?
अभी रेड बॉल तो अभी उसको खेला ही नहीं, अभी तो रणजी ट्रॉफी में जाएगा तो पता चलेगा अगर अगर उसको चांस मिला। पर वाइट बॉल में वो जैसे खेला है इस World Cup में, और जो Delhi क्रिकेट 19 खेला, अपना विजय हज़ारे ट्रॉफी में खेला, चैलेंजर खेला, बांग्लादेश की सीरीज़ खेला, एशिया कप खेला, एक अच्छा मांझा सजा हुआ मुझे प्लेयर लग रहा है और वो अच्छा करेगा वाइट बॉल में।
क्या सर यश को हम गेंदबाजी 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 के साथ साथ बल्लेबाजी में भी देख पाएंगे?
यश इतना इंटरेस्ट नहीं है उसको बॉलिंग में, पर बैटिंग में ही अगर मुझे लगता है कि बॉल डालता है अच्छा, उसमें है बॉलिंग डालने का, उसमें है कि वो बॉल डाल सकेगा अगर वो दिल से डालेगा।
सर स्पिनर है या फास्टर?
वो स्पिन बॉल डालता है और स्पिन डालता है, अच्छा बॉल है उसका, क्रिकेटिंग माइंड अच्छा है तो वो बॉल डाल लेता है। ऐसा नहीं कि वो बॉलिंग नहीं करता, बट सिचुएशन है जैसे अभी इस टीम में सारे ऑलराउंडर्स थे, उसको बॉलिंग की जरूरत ही नहीं पड़ी, तो इसलिए हो सकता है आने वाला टाइम जब उसको पता चले कि मुझे बॉल डालने में इंपॉर्टेंस है, मुझे बॉल डालनी पड़ेगी, तो हो सकता है ऐसे एज ए बॉलर भी डेवलप कर जाए।
तो एक बेहतरीन बल्लेबाज और एक गेंदबाज के तौर पर हम आने वाले समय में यश को देखेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, एक अच्छा ऑलराउंडर, बैटिंग बॉलिंग के साथ एक अच्छा फील्डर और एक जो फील्ड में उसकी बॉडी लैंग्वेज बड़ी अच्छी है। बैटिंग कप्तानी जब कर रहा था, फील्डिंग कर रहा था, उसकी एक बॉडी लैंग्वेज है वो इन सब बच्चों से अलग दिख रही थी। तो आने वाले टाइम में वो एक अच्छा ऑलराउंडर डेवलप होगा India के लिए।